Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G eight power lite Android mobile phone में आप जो है fingerprint lock सेटिंग को आप जो है रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, ठीक है। और ये fingerprint lock सेटिंग जो है रिमूव होने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन की ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको जो है नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी का, सिक्योरिटी पे सेलेक्ट करना है। अब आपको सिक्योरिटी के इस पेज में नीचे आना है, यहाँ पर आप, आपको ऑप्शन मिलेगा fingerprint का, fingerprint पे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपने जो भी स्क्रीन लॉक लगा रखा है ना अपने मोबाइल फ़ोन पे, उसे स्क्रीन लॉक को यहाँ पे एंटर कर देना है और इसे राइट क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा ये fingerprint का, ठीक है। इसमें आपको जो है ना ये फिंगर वन इस तरीके से लिखा हुआ दिखाई देगा, यानी कि आपका पहले से fingerprint lock जो है आपका सेट है, fingerprint lock, ठीक है। तो आपको जो है ना फिंगर वन के ठीक सामने जो डिलीट का ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपका ये पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको जो है ना रिमूव ऑल fingerprint का ये जो पेज आएगा, इस पेज में आपको नीचे की साइड ये येस रिमूव का ऑप्शन टच करना है, ठीक है। तो आपका फिंगर वन जो यहाँ पे लिखा हुआ होगा ना वो इस तरीके से यहाँ से रिमूव हो जाएगा, यानी कि आपका fingerprint lock इस तरीके से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। अभी fingerprint lock जो है रिमूव होने के बाद आपकी सेटिंग ये कैसे काम करेगी ये मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप स्क्रीन को ऑफ करेंगे ना तो आप अपने fingerprint सेंसर पर अगर उंगली को टच करेंगे ना तो आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा, ठीक है। इसके लिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन लॉक का ही यूज़ करना पड़ेगा। fingerprint से आपका जो है फ़ोन अनलॉक नहीं होगा क्योंकि हमने जो है fingerprint lock remove कर दिया है। इस तरीके से सेटिंग काम करती है रिमूव होने के बाद। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है fingerprint, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये fingerprint ऑप्शन शो हो जाएगा सिक्योरिटी के साथ लिखा हुआ, इसे सिलेक्ट करना है। इससे होगा क्या, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके फ़ोन में।